तो last lecture में हमने capacitor का introduction देख लिया था और फिर उसके बाद में उसमें लास्ट में ने बताया था कि कुछ regular geometry के capacitor generally use के जाते हैं और उनके बारे में हम detail में अभी यहां पर पढ़ने वाले तो सबसे पहले में यहां पर ले रहा हूं parallel plate capacitor तो जितने भी यह capacitor हम पढ़ेंगे तो सब की capacitance के जो formulas हैं और formulas भी हम यहां पर derive करेंगे तो जिसे यहां पर नामसी clear हो रहा है कि दो plates यहां पर है और दूसरे के parallel हैं और हमने और अगर दो plates से तरह की की या दो sheets से तरह की की हैं तो उनकी बीस में distance जनरली काफी कम होता है तो वैसे practically तो यह infinite नहीं हो सकते हैं तो जो infinite के लिए results आते हैं वैसी results हम expect कर सकते हैं अगर डी बहुत कम हो तो जनरली प्ले प्लेट capacitors किसी भी capacitors वगिरह में यह distance को काफी कम रखा जाता है इनकी बीस में तो इनकी बीस में अगर distance काफी कम हो तो यह प्लेट्स हैं वह infinite की तरही करेंगे तो यहां पर जो जंशन इंवाल है वह यह कि डीज मच मच लेस देन जो भी यहां पर लेंथ और इस तरह की चीज़ें इसकी तो उनके comparison में जो डी यह होती कम है या फिर आप अन्यारप है यह जो प्लेट्स है यह सब्क्रोड एक इनकी बसाट कि दी उल मेंच वहां पर काफी कम होना चाहिए अब इसके बार में इसका का फॉर्मला घराइब करना चाहते हैं तो बार बार यहां पर इस तरह के से एक कि दिखाने के बज़ा है प्लेट्स को सिंप्ली आप इस तरह के से रिप्रजेंट कर सकते हूं यू कि यहां पर अगर कोई ख़ड़ा होके देख रहा है उसके लिए कुछ इस तरह की का दिखाई देगा तो दो प्लेट्स यह जो गैप काफी काम होना चाहिए इनके 20 में उस गैप को मैं यहां पर डी से रिप्रेजेंट कर रहा हूं और हमने देखा था कि के चार्जिंग जनरली किस तरह किसे की जाती है तो वैसे कि उसको बैटरी से करनेट करते हैं बैटरी से करने करने के बाद में एक टर्मनल पर पॉस्टिव टर्मनल पर नेगेटिव चार्ज यहां पर आ जाता है तो जितना एक जेगा पॉस्टिव होता है एक जेगा पर नेगेटिव होता है तो मालनी जे यहां पर क्यू चार्ज आ जाता है और यहां पर माइनस क्यू चार्ज आ जाता है अब यह जो चार्ज है चार system के पास में होता है net Chars divided by 2 half half तो net zoals यहां पर जीरो है q और minus q 0 हो जाएगा तो यहां और यहां पर किसी का चार्ज नहीं आएगा जै ह। there is no charge here कोई charge यहां पर नहीं आ रहे इस है और इसकल अतलब और कि पूरा का पूरा पर माइनस Q है, तो Q और माइनस Q, अब हमें Capacitance calculate करने के लिए क्या करना होता है कि Capacitance we can calculate using the formula C is equal to Q by V, इस formula का use करके we can find the capacitance of a system, तो charge तो already हमने यहाँ पर assume कर लिया है और हमने यह claim किया था पहले कि charge पर depend नहीं करता है, तो let us see कि charge आएगा कि नहीं आएगा final result में और potential difference between the two, तो potential difference निकालने के लिए हम electric field निकाल लेते हैं, अगर potential के readymade formulas हमारे पास में है तो उनका use कर सकते हैं, लेकिन इस तरह की plate system के लिए potential at a point का readymade formula उस तरह के का generally होता नहीं है, तो हम potential difference find out करेंगे using electric field, तो इनके field आएगा वो इस direction में आएगा, तो मैं उसी color से represent कर रहूं जिस color से मैं इस charge को यहां पर लिखा हुआ है, और कितना electric field आएगा तो आप याद करो फॉर्मला होता था, किसी एक single layer की वैयर से जो electric field का formula होता है, that is sigma by two epsilon not, तो sigma की value यहां पर कितनी हो जाएगे q divided by a, और एक two का factor आएगा, तो यह सब हमने already वैसे किया हूँ electrostatics में, तो यह जो electric field होगा, this electric field is q by two a epsilon not, तो यह तो left वाले charge की वैसे हो गया, जो right वाला charge है, जो यह charge है, तो इस charge की व क्योंकि negative charge है, तो negative charge के तरफ ही आएगा, और अगेन यह भी उतने ही आजाएगा, q divided by two a epsilon not, और यह सब जो electric field होते हैं, वो distance वगरा पे depend करते ही नहीं है, तो इसका आतलब है, इन दोनों को directly आप add कर लो, और यह uniform electric field होगा, तो जो net electric field होगा between the plates, electric field between the plates will be, तो just add this two, और यह add करके हो जाए, q divided by a epsilon not, तो यह हमें वैसे dietily भी याद हो जाना चाहिए, कि अगर यहाँ पर q, यहाँ पर minus q है, तो in between, यहाँ पर q upon a epsilon not electric field हो जाता है, अगर यहाँ पर charges होते भी, तो यह दोनों जो charges हैं, वो charges, बीच में किसी तरह के electric field produce नहीं करते हैं, जितना यह towards right produce करता होतना है, यहाँ पर towards left produce करता है, और वो nullify हो जाता, तो जो between वाला reason है, वहाँ पर जो भी यहाँ पर electric field आता है, वो electric field, सिर्फ इस q और minus q के वैसे आएगा, और हम बोल सकते हैं कि जो potential difference भी इसका हो, तो potential difference में, यही दोनों participate कर रहे है, potential difference और electric field के calculation में, अब potential difference निकालते है हैं दोनों की बीस में, तो क्योंकि electric field uniform है, तो just में electric field के along electric field plates के perpendicular होगा, यहाँ पर electric field के along यहाँ पर move कर जाता हो, यहाँ से यहाँ तक, तो कोई integration की और इनकी मेरे को जोतनी पड़ेगी, electric field uniform हो रहा है, यहाँ पर, simply e into d, e की value है हमारे पास में, तो q upon a epsilon not into d, just अब हमें यह ratio calculate कर लेना है q by v, और वो ही हमारे यहाँ पर capacitance हो जाएगा, तो q और v को आप इधर ले आओ, तो it will give capacitance as q by v, और q by v से हमारे पास जो answer मिलेगा, यहाँ पर, वो है epsilon not a by d, a very important result to remember, तो इसको हमें याद कर लेना होगा, c is equal to epsilon not a by d, और किन किन चीजों पर यह expression depend करता हो दिख रहा है, तो epsilon not, अभी हम यहाँ पर vacuum वगरे लेके चल रहा है, और a यहाँ पर plates का जो यह area यहाँ पर, d यहाँ पर, इनके भी इसका जो gap है वो, तो epsilon not a by d, तो कहीं पर भी final result में charge और voltage यहाँ पर नहीं आ रहा है, इनका जो ratio है, वो ratio ultimately geometric को यहाँ पर represent कर रहा है, geometrical parameters को यहा और कुछ बात हैं यहाँ पर parallel plate capacitors से related में यहाँ पर कर रहा हूँ है, तो electric field को वैसे तो हम बोलते हैं कि uniform है, लेकिन होता है यहाँ पर यह कि plates के बीच में distance काफे कम होना चाहिए, और जो central region है वहाँ पर थोड़ा uniform रहता है, लेकिन जैसे से आप central region से थोड़ा बाहर के तर प्रेडियूस कर रहे होंगे, नीचे वाले charges भी कुछ वैसे प्रेडियूस कर रहे होंगे, तो जो symmetric direction है, वो infinite होनी चाहिए, वो perpendicular होनी चाहिए, लेकिन वो plate के central region है, central region के अंदर ही ज्यादा सही होता है, जैसे हम end के तरफ जाते हैं, तो उसको हम बोलते है, end effect बोलना देते हैं, वहाँ पर electric field थोड़ा सा non uniform होने लग जाता है, और जो lines है, वो कर हो जाती है, अगर non uniform उस त्रेकिका हो रहा है, तो इसकी electric field lines में बार यहाँ पर draw करना चाहूँगा, तो electric field lines for this capacitor, parallel plate capacitor, तो electric field lines, ideally questions को solve करने के लिए, हमारे mind में जो picture होती है, वो कुछ इस त्रेकि रहेगी, लेगन actual में, I should draw it here, जो uniformity है, वो थोड़े middle region में है, जैसे यह से आप थोड़ा सा दूर जाते हो, तो हलकी हलकी bending होने, start हो जाएगी, यहाँ पर इसमें, I am assuming कि यहाँ पर plus q charge है, यहाँ पर minus, यहाँ से lines निकल रहा है, यहाँ पर terminate हो रही है, और एक और चीज़ है, यहाँ पर इसमें, जो हमने last class में देखा था, capacitor के, जो definition देखी, तो उसमें मैंने बताया था, कि, जो electric field lines होती है, electric field lines, अगर कोई भी random shape का होता है, तो उस case में क्या होता है, कि, यहाँ से, यहाँ से, यहाँ से, सब lines आ के terminate हो रही है, लेकिन, वो पूरे infinite reason के अंदर value line, जो energy है, वो energy यहाँ पर distributed तो है, लेकिन, पूरे infinite space पर energy distributed है, अब हमने यहाँ पर क्या कर दिया, कि, almost जो सारी energy है, वो plates के बीच में ही है, ठीक है, हम इसी picture command में रखते है, तो almost जो सारी energy है, वो plates के बीच में ही है, तो एक definite space है, उस definite space के अंदर हमने यहाँ पर energy को confine कर दिया है, और अगर आप practical aspect के साब से भी देखोगे, तो ऐसा ही होना चाहिए, कि, जो energy है, वो एक particular space के इंदर store होनी चाहिए, जिसको हम use कर पाए, infinite space में energy stored है, उसका कोई फाइदा नहीं हमारे यहाँ पर, तो energy को हमने ट्रेके से confine कर दिया, हमने geometries को इस त्रेके से select कर यह कुछ ऐसा किया है, कि energy को हमने confine कर दिया, between the two plates just, यह जो effect है यहाँ पर, तो मैं यहाँ पर इसको लि fringing effect, तो this effect is called end effect, और fringing effect, तो next topic लगते है, जो parallel plate के पैसे है, उसके plates के वीच में कितना force लगता है, यानि कि एक plate जो है, दूसरे plate पे कितना force यहाँ पर लगा रही होती है, तो suppose यह plate जिस पे plus q charge है, और यह दूसरी plate जिस पे minus q charge है, यहाँ पर, तो plus q minus q, आप समझ जाओ कि plus q minus q कहाँ पर होंगे, तो यह inner facing surfaces पी रहते हैं, plus और minus, तो यह जो plate है, इस plate पे कैसे force लगा रही होगी, और यह भी उतना attractive force इसके पर लगा रही होगी, तो forces must be attractive, जैसे plus minus sign से यहाँ पर दिख रहा है, लेकिन कितना होगा force, तो force निकालने के लिए, अब वैसे तो net electric field होता है q upon a epsilon naught, लेकिन जब मैं इस पे force निकालूँगा, due to this plate, तो मुझे ऐसा करना चाहिए, कि इसकी वज़े से यहाँ पर कितना electric field produce हो रहा है, सिर्फ मैं उतना ही लिख हूँ यहाँ पर, तो सिर्फ एक plate की वैसे, एक दूसे plate पर कितना electric field उस location पर produce होगा, तो वो electric field होता है, q upon two epsilon naught, आधा आधा हो जाता है, तो यह तो electric field है यहाँ पर, इस plate की वैसे, यह उल्टाइब बोल सकते हैं, कि इस plate की वैसे, यहाँ पर जो electric field है, वो है q divided by two epsilon naught, और electric field uniform type का ही है, और उसको आप यहाँ पर charge multiply कर दो, just यहाँ पर force निकालने के लिए, तो electric field multiplied by charge, तो charge is q, तो इस से यह force calculate हो जाएगा, this force is q square divided by two epsilon naught, obviously है कि this force is attractive, तो sometimes हमें यह situation दी जाती है, कि दो plates, दोनो plates पर charges different different है, तो उनको कुछ ऐसे charge करके लाया गया होगा, और एक दूसे एके नजदिक लाके रखा गया होगा, और उस समय पर charge हो सकते है कि different, इसको कहीं और से charge किया, इसको कहीं औ हमाली जेक इन पर different हो गया, और इनको combine करके अब हमें capacitor बना रहा हो, तो charges अगर different है, तब यहाँ पर हम अब जो capacitor के definition है, हमारी वो definition यहाँ पर किस तरह के से इस्तमाल होगी, क्या होगा, तो suppose इस पर q1 charge, इस पर q2 charge यहाँ पर, तो पहले तो आप charges को यहाँ पर distribute कर लो, जो जो net charge होता है, उसका half-half यहाँ पर दोनों side पर आता है, तो q1 plus q2 by 2, net charge का half, q1 plus q2 by 2, और यहाँ पर charge, तो charge conservation करते वे, total charge q1 होना चाहिए, इस प्लेट पर, तो यहाँ पर charge आएगा, वो charge हो जाता है, q1 minus q2 by 2, और यह चीज़ हमें सा valid रहेगी, कि जितना charge यहाँ पर होना चाहिए, तो it is negative of q1 minus q2 by 2, just for the sake of convenience, मैं ऐसा करता हूँ कि इस charge को मैं plus q बोल देता हूँ, और फिर इस charge को मैं minus q बोल दूँगा, यहाँ पर, और again मैं अब वापस से, वो ही definitions और उस तरह से use करता हुए, electric field निकालता हूँ, और potential difference और उस तरह से निकालने को इस करता हूँ, हम देखता हूँ कि इसका capacitance क्या आना चाहिए, तो यहाँ पर potential difference के लिए पहले electric field निकाल लेते हैं, तो electric field के जो value आएगा, अभी भी आप देख सकते हो, कि भले ही यहाँ पर और यहाँ पर charges है, लेकिन यह दोनों charges, plates के बीच वाले region में कोई electric field यहाँ produce करते नहीं, तो यहा सेम डिरेक्शन में electric field produce करें किसी point पर जो कि बीच वी में point है, आप लेकिन यह दोनों opposite करते हैं, इसके वैसे इनका cancel हो जाता है, तो q और minus q हम अल्रड़ी देख चुके हैं कि electric field दोनों का मिला कर क्या आएगा, q upon a epsilon not, उसके बाद में जब आप यहाँ पर potential difference लिखोगे, दो प्लेट्स के बीच में, तो simply e into d हो जाएगा, और यह q by a epsilon not into d हो गया, अब अगर आप यहाँ पर q by v कर दो, तो q by v कर दो तो आपको वही result वापस से मिल जाएगा, absolute a by d, जो की capacitance आया था, यहाँ पर एक दो parallel plates थी, तो दो parallel plates का system था, उसे capacitance का जो formula हमने earlier drive किया था, वही formula यहाँ पर वापस से आ रहा है, लेकिन अब हमें इस equation को थोड़ा से समझ जाना होगा, कि यहाँ पर q is equal to cv, आ क्योंकि एक तरीके से वही electric film participate कर रहे है, between the plates, वही potential difference के calculation participate कर रहे है, यह दुनों जो charges है, यह दुनों charges एक तरीके से static पड़े हुए है, इनका कोई भी effect यहाँ पर in between नहीं हो पा रहा है, यहाँ पर, तो एक तरीके से, in some sense, these charges are useless, q1 plus q2 by 2, as it is, यहाँ पड़े रहेंगे, even if, अगर आप इसको battery से connect करते हो, v volt battery से connect करते हो, तो ultimately यहाँ पर inner facing surfaces पर charges होने चाहिए, plus cv minus cv हो जाने चाहिए, क्योंकि ultimately वह potential difference को control कर रहे है, यह charges as it is रहेंगे, हमनों कुछ problems भी लेंगे इस तरह की कि, लेकिन, at this time, you just remember कि, जो q charge है, this charge is on inner facing surfaces, तो जब भी हम यहाँ पर, इस capacitor में, यहाँ पर charges की यहाँ पर बात करेंगे, तो इसका मतलब वो हमेशा inner facing surfaces की charge होने, तो on inner facing surfaces, c again, वही capacitor अफशल लूटे बाइटी और v is potential difference, तो जब भी हम parallel plate capacitor में, q is equal to cv, इस equation को use करेंगे, तो q हमेशा यहाँ पर represent करेगा, charges on the inner facing surfaces, again वही capacitor का formula है, उसी से potential difference, इस तरह से related हो, इसके बाद next ले रहे हैं, spherical capacitor, तो spherical capacitor जिसे हम पर diagram में दिखा रखा है, it is a combination of two concentric spherical conductors, जिसमें अंदर वाले के radius r1 assume कर रहा हूं, बाहर वाले के radius r2, suppose उनको battery या कहीं से collect करके, एक पे plus q charge आगे, एक पे minus q charge आगे, और जब भी plus q minus q charges इस तरह के से आते हैं, तो उस case में होता है, यहाँ पर यही है, कि यहाँ अगर plus q है, तो minus q यहीं पर रहेगा, और बाहर को generally हम यहाँ पर earthing बगर भी इनकी कर देते हैं, बाहर का charge है, वो earth में यहाँ पर flow कर जाए, क्योंकि earthing हो जाने के बाद में, इसका potential हम बोल सकते हैं, कि 0 हो गया, और अब देख सकते हो कि, इसका जो potential है, अगर यह charges वैसे भी रहते हैं, तो 0 ही रहेगा यहाँ पर, लेकिन अगर कोई charge यहाँ पर कहीं से आ भी जाता है, त तो उसको यहाँ पर earth करके, इस तरह के से ground में उसको send किया दा सकता है, तो अब यहाँ पर इसका capacitance calculate करने के लिए वापस से वही बात है, C is equal to Q divided by potential difference, potential difference को मैं ऐसे लिख लेता हूँ यहाँ पर, A और B अगर मैं लिख रहा हूँ इसको, Q divided by VA minus VB, तो अगर मैं VA calculate करना चाहता हो यहाँ पर तो VA, अब directly VA calculate कर सकते हो इसमें, क्योंकि हमारे पास में sphere के cases में potential calculate करने के direct formulas होते हैं, अगर हम नहीं calculate कर पा रहे हैं, direct formulas नहीं है हमारे पास में, तो फिर हमें integration का use करना होगा, तो यहाँ पर बिना integration के व्यापिस हो कर सकते हो, तो VA यहाँ यहाँ पर हो जाए पर देगा, Q divided by 4 by epsilon not r2, VB अगर में लिखना चाहूं यहाँ पर, तो वैसे तो 0 ही यहाँ पर यह, लेकिन अगर फिर भी यहाँ पर लिखना चाहें, confirm करने के लिए, तो खुद के charge के वैसे और इस charge के वैसे, तो 1 upon 4 by epsilon not, इस charge के वैसे Q divided by r2, क्योंकि बाहर का point है, और खु के वैसे अगर में हाँ पर रखदू, तो C is equal to, तो this Q divided by, take this common, Q divided by 4 by epsilon not is common, 1 by r1 minus 1 by r2, this Q will be cancelled and final answer will be 4 by epsilon not r1 r2 divided by r2 minus r1, तो again, we should remember this formula of capacitance, for this spherical capacitor, 4 by epsilon not r1 r2 divided by r2 minus r1, this formula has to be remembered, और इसमें भी आप देख सकते हो, जो energy है, वो energy is confined region के अंदर, यहाँ से lines निकल रही हैं और यहाँ पर terminate हो रही है, तो energy is confined in this region, between the capacitors, between the conductors only, this formula is related, we can take some special cases, पहला special case में यहाँ पर ले रहाँ, तो we are going to take some special cases related to this formula, number one, suppose जो r2 है, वो r1 के comparison में बहुत बढ़ा है, एक तरह के से infinite पर है, तो r2 अगर r1 के comparison में बहुत बढ़ा है, तो उस case में जो formula हमारे पास में यहाँ पर आएगा, तो r2 बहुत बढ़ा है, तो आप य we will get four five absolute r1, और यह जो situation इसको आप physically ऐसा ही बोल सकते हो, कि lines जो है, जैसे lines यहाँ से निकल रही है, और वो infinite पर जाकर terminate हो रही है, तो अगर माल दीजे यहाँ पर यह नहीं भी होता अगर, बी नहीं भी होता यहाँ पर, तो तब भी अगर मैं इसको अगर अकेला छोड़ तो यह जो lines थी, वो infinity पर जाकर terminate होती, तो कई पर हम इसको बोल देते हैं, कि यह जो case है, वो एक तरी case है, एक single isolated conductor को represent कर रहा है, कि अगर सरफ यह होता, तब भी हम इसके लिए capacitance इस तरह के से define कर सकते थे, तो it is like, it is like an isolated conductor, एक isolated conductor के तरह यहाँ पर behave कर रहा है, बस एक conductor हमन of course, charge देख करके उसको, और उसका, अगर radius अगर मालने हैं, यहाँ पर R is simply, तो इसका जो capacitance है, वो इसके बराबर ही आ जाएगा, 4500 into R, यहाँ से lines निकलेंगे, और वो line कहां पर जाके terminate हो रही, infinity पर जाके terminate हो रही है, line C, टेक चरीके से, इसका जो दूसरा conductor है, वो infinity पर र जखा हो उसका potential, तो उसका potential तब ऐसी 0 है, क्योंकि वो infinite पर है, एक तरीके से, तो एक तरीके से V-0 है, उसको आप यहाँ पर simply आप V लिख सकते हो, तो Q by V, तो जब भी एक isolated conductor हमें directly दे दिया जाए, तो उसके अकेले का capacitance भी आप यहाँ पर define कर सकते हो, C is equal to Q by V, लेकिन 0 यहाँ पर आजाएगा इस case में, लेकिन अगर मालीज यह, वो इसके pass में होता, तो उसके negative charge के वैसे कुछ negative potential, कुछ minus होता यहाँ पर, इसमें V minus V भी कुछ ऐसा बनता है, यहाँ पर, तो capacitance बढ़ जाता, इसलिए capacitance बढ़ाने के लिए, जातर हम क्या करते हैं कि, इसके साथ साथ में, एक negative भी यहाँ पर, दूसरा conductor भी pass में रखते हैं, जिससे की, एक positive potential हो, उसमें से negative potential minus हो जाए वहाँ से, तो उसके वैसे नीचे का जो net potential difference है, वो कम हो जाता है, और C बढ़ जाता है, तो इसलिए, single isolated का use, जो है preferable नहीं है, यहाँ पर, just mathematically, यहाँ पर हम इन चीज को देख सकता है, इसमें, तो एक to case यहाँ पर यह हो गया, जिसमें radius बहुत बढ़ी है, तो हम एक तरीके से बूल सकते हैं, कि this is behaving like isolated conductor only, और उस isolated conductor के लिए, directly हम इस formula को use कर सकते है, C is equal to Q by V, इसके अलावा, अगर इस formula को अगर आप directly use करके देखो, तब भी आपको यह मिल ज करके यह result ला सकते हो इस तरह की का, इसका दूसरा special case में यहाँ पर ले रहा हूँ, अब यह बिल्कुल contrasting case हो जाएगा, दूसरा case जो होगा है, इसमें number 2, suppose इन दोनों के बीच में जो gap है, वो gap बहुत ही कम है, यानि R1, R2 जो है, वो almost equal है, कुछ तरह की situation, this gap is very narrow, R2 and R1 are nearly equal इन में बहुती छोटा सा difference है, कुछ तो difference हो गई, R2 minus R1 जो है, वो एक तरह के से D के बराबर है, D is the gap between the two, और R2 और R1 को आप nearly R के बराबर मान लो, तो अगर मैं इस approximation में capacitance का formula calculate करूए यहां पर, तो आपको एक बहुती surprising result मिल सकता है, इसमें, 4 पैप्सलोंट, R1, R2, R1 औ R2 दोनों nearly equal हैं, तो R2 कर देंगे इसको, तो 4 पैप्सलोंट R2 divided by, R2 minus R1 को मैंने यहां पर D से represent कर दिया है, इसके अंदर, और आप इसको अब इस तरह के से represent कर लो, अप्सलोंट 4 पैप्सलोंट R2 by D, now this 4 पैप्सलोंट R2 is surface area, एक तरह किस दोनों का surface area जो है, वो almost almost यहां पर equal है, तो surface area of both are almost equal, तो this term is surface area और यह एप्सलोंट R2 by D, तो यह जो formula है कैसे आ रहा है विल्कुल, पैरलल प्लेट केपेस्टर के तरह, इस लाइक पैरलल प्लेट केपेस्टर, तो अगर gap बहुती काम है इनके भी समें, तो यह पैरलल प्लेट्स ही हैं, जिसे यहां पर पैरलल, बस यह घुमती हुई पैरलल प्लेट्स आप बोल सकते हो, यह पैरलल, इस तरह के से आपस में, nearly parallel इस तरह के चल रहे हैं, और दोनों surfaces का area, nearly 4 पैर स्कॉइर के बराबर है, तो exactly it is similar to parallel plate capacitor in this approximation इसके बाद next ले रहे हैं, cylindrical capacitor तो it is a combination of two conducting coaxial cylinders जैसे डिग्राम में दिख रहा है, inner radius यहाँ पर मैंने A लिया हुआ है outer radius यहाँ पर B लिया हुआ है सपोज मैं इसको A बोल देता हूँ, this is A and this is B और जो भी इनके charging इस तरह के सी किये गई है, कि यहाँ पर कुछ plus Q charge इस पूरे पर distribute हो गया और यहाँ पर minus Q charge यहाँ पर distribute हो गया इसके अंदर और again Q by V करके we can find a capacitance, लेकिन उसके लिए electric field यहाँ पर निकालना पड़ेगा, क्योंकि इस तरह के system के लिए हमारे पास में कोई ready-made formula ऐसा होता नहीं है, तो हमें electric field यहाँ पर calculate करना पड़ेगा इसमें, और already हमने electrostatics में ऐसे cylinder के लिए calculations कर रखी हैं, तो वह ही calculation उसे तरह calculation यहाँ पर repeat होगी, एक Gaussian surface आप इस तरह की कि यहाँ पर ले सकते हो cylindrical Gaussian surface जिसके जो radius है, वो radius यहाँ पर R के बराबर हो जाए, तो R के बराबर radius वाला यहाँ पर यहाँ पर यह अपले करके calculations करके दिखा सकते हो, तो just मैं उसको अथने detail में नहीं जा रहा हो, just मैं इस calculation को ऐसे लेख सकता हो e into 2 by R, अगर यह length L है, तो RL, और आप यहाँ पर linear charge density define कर सकते हो, कि per unit length of the cylinder, क्योंकि जो charge हो तो surface पर, यह सरफ यहाँ पर, तो जिसमाली जे आप इतनी length का cylinder लेते हो, और फिर आप इस double length का cylinder यहाँ पर कहीं जाके ले लो, तो आपको double charge मिलेगा, तो आप length wise भी यहाँ पर define कर सकते हो, यहाँ पर इसको, तो this will be, यह तो हो गया flux, और यह हो जाएगा lambda, lambda यहाँ पर linear charge density divided by L into epsilon, तो आपको वैसे formula मिल जाएगा, generally जैसा मिला करता है, 2 के lambda by R, अगर मैं K के form में लिख रहा हूँ, absolute के form में लिख रहा हूँ, तो lambda divided by 2 pi epsilon into R, तो this is the electric field, और इस electric field का यूज़ करके आप A और B की पोटेंशल difference निकालो, तो VA-VB, क्योंकि A positive, इसलिए मैंने VA-VB लिख दिया है, हमपर इसमें, minus, तो VA-VB है तो from B to A, E dot DR, तो B to A, यहनिकि इदर से इदर जाना है, लेकिन अगर मैं minus यहां से हटा दो, तो फिर यह limits change हो जाएंगे, it will become A to B, E dot DR, तो A से B तक आप चले जाओ, और electric field radial होगा, तो इस radial line को पकड़ करके चले जाओ, तो यहां पर electric field का formula लिख देंगे, और जो constant है, बाहर आ जाएंगे, 2 pi epsilon, this is constant, 1 by R DR, बसना चाहिए यहां पर और A से B, तो A के लिए आप यहां पर लिख लो A और यह हो गया B radius, तो potential difference is lambda divided by 2 pi epsilon 0, ln B by A, lambda को you can write Q by L, 2 pi epsilon 0, ln B by A, potential difference हो गया, Q by V करेंगे, तो it will give the capacitance, तो C is equal to Q by V, तो this Q by V is 2 pi epsilon 0, ln B by A, sometimes the quantity is also defined called capacitance per unit length, तो यहां से अगर मैं C by L defined करूं, तो यह हो जाएगर 2 pi epsilon 0, ln B by A, this is called capacitance per unit length, अगें मैं इसमें भी अगर approximation यहां आप यूज करूं कि B और A अगर nearly equal हैं और B और A के बीच में difference D है, where D is much much less than A and B, तो D अगर A और B से बहुत कम है, A और B के बीच में difference अगर D है यहां पर, तो अगर मैं इसके लिए इसको आगे proceed करूं तो यह हो जाएगा, 2 pi epsilon 0, B के जिएकर पे आप लिख से तो A plus D, थोड़ा और इसको change कर ले तो 2 pi epsilon 0, this is ln 1 plus D by A, और यह formula आपको पता होगा, ln 1 plus X कुछ इस्त्रेकिका होता है, X minus X square by 2 और उसके बाद और higher powers यहां पर आएंगी, तो अगर यहां पे D by A, much much less than 1 है, ठीकिए, बहुत कम है इसमें, तो D by A, much much less than 1, तो उसके इसमें higher powers को अगर आप neglect कर दो, तो ln 1 plus X जो है, वो X के बराबर ही हो जाएगा, और X यहां पे D by A है, तो अगर मैं इस approximation के साथ आगे जाओं, तो 2 pi epsilon L, D by A, तो A उपर पहुंच जाएगा यहां पे, और अब वापस से अगर यहां पर इसको देखो, तो 2 pi R, radius almost A के बराबर, यह surface area हम देख रहे हैं, surface area almost दोनों का सेम हो जाएगा, तो 2 pi R into L, कुछ इस तरह के का हो गया यहां पर यह, तो this is the surface area divided by D, तो again, in this approximation, it is also behaving like parallel plate capacitor, तो I'm going to take some problems here, तो इसमें यहां पर एक capacitor और एक battery यहां पर connected है, battery का जो E में F है, वो V के बराबर है, capacitor का circuit में symbol कुछ इस तरह के से होता है, जहां पर दो parallel line हैं हम यहां पर दिखा देते हैं, जिनका length हम बराबर बनाने को इस करते हैं, battery से different, battery में length unequal दिखाते हैं यहां पर और इसमें length को equal करके दिखाए जाता है, इसके बाद में, तो इस question में यह कह रहा है कि, एक uncharge capacitor इसको battery से connect कर दिया गया है, सब को सब को यहां पर दी दिया गया है, तो you have to find the work done by the battery, तो हमने यह पहली भी देखा हुआ है कि, अगर capacitor है, उसको अगर आप battery से connect करते हो, तो ultimately होता यह है कि capacitor की जो दो plates हैं, इन दोनो plates के base में potential difference, ultimately battery के EMFQ के यहां पर internal resistance के दबात हो नहीं रही है, और directly connected है यहां पर यह बैटरी के साथ में, तो directly connected just single capacitor यहां पर यह, तो ultimately battery के EMF या potential difference के बराबर हो जाता है, इसके across potential difference और एक capacitor के अगर potential difference अगर V के बराबर हो जाए, तो charge फिर कितना हो जाता है, CV के बराबर, माइनस CV चार्ज यहां पर आएगा इसमें, तो प्लस CV और माइनस CV चार्ज ऑविज से कि जो positive terminal से connected है, वहां पर प्लस CV और जो negative terminal से connected हो वहां पर माइनस CV, तो charges जो finally यहां पर होंगे, प्लस माइनस CV, यानि ऐसा दिखाने का मतलब यह कि इस पर प्लस CV से माइनस CV है, अल्टिमेटली चार्ज जाता कहां पर है, तो यह inner facing surfaces पर चार्ज रहता है, outer surfaces पर चार्ज नहीं होगा यहां पर, क्योंकि एक जगा प्लस CV, एक जगा माइनस CV है, तो net charge तो 0 है, तो 0 by 2, 0 by 2 होगा यहां पर, अब अब देखो कि यहां पर पहले 0 charge था, तो इसका हमतलब है कि battery से, के positive terminal से इस direction में, प्लस CV charge गया होगा, तो जब भी battery के positive terminal से, positive charge flow होता है बाहर के तरफ, तो हम बोलते हैं कि work done by the battery है यह, तो work done by the battery is Q into V, Q यहां पर कितना, कितना charge flow कर रहा है बैटरी के थिरूँ CV, तो answer will be CV square, this much work is done by the battery, इसे में different cases ले रहा हो यहां पर, suppose एक capacitor है, जो पहले से थोड़ा से charged है यहां पर, अभी हमने से इसको close नहीं किया है, तो पहले से कहीं से हमने इसको charge किया होगा, और charge करके यहां पर लाके रख दिया, और अब इस circuit में उसको connect कर दिया गया, जहां पर एक battery connected है, जो कि V voltage की है, या V EMF की है, और हमें पता करना है कि after closing the switch, what is the work done by the battery, तो जब मैं इसको यहां पर close कर दूँँगा, तो close करने के बाद में, ultimately देखिए, capacitance की value C की बराबर है यहां पर इसमें, लेकिन आपको दिख रहा होगा साफ साफ की potential difference V नहीं है यहां पर, potential difference V होने का मतलब होता है कि charge plus C minus C V होना चाहिए, तो पहले से charge है यहां पर इसमें, और अब यहां पर जो charges के flow होंगे, finally यहां पर क्या होगा, कि charges plus C V और minus C V हो जाएंगे इसमें, तो अगर मैं final diagram को यहां पर draw करूँ, तो ultimately जो charge यहां पर capacitor के plates पे होगा, वो plus C V and minus C V होगा, ultimately, और यह सारे charging की flow यहां पर हो रही है, उसमें जो time लगता है, that is fraction of seconds, ठीक है, nanosecond order का time लगता है, बाद में हम resistance वगरा भी include करेंगे, कि कुछ finite resistance से circuit का, और फिर जो समय है, वो फिर वो थोड़ा सा बढ़ जाएगा, इसके charging का, लेकिन charging यहां पर, जो हो रही है भी फिलाल, बहुत ही कम समय में हो रही, आल्मोस्ट आप मान सकते हो, जैसे हमने switch close किया, आल्मोस्ट यह पूरी charging हो गए, जहां तक होनी थी इसमें, तो यहां पर plus c minus cv charges, ultimately आ गए है, अब अगर यहां पर देखा जाए, इस system को, तो इसमें अभी यह बात हो रही है, इसमें कि यहां पर, charge जो है, कितना देनी, कितना charge यहां से flow होके गया होगा, तो आप charge का हिसाब किताब लगा लो, c by 2 और cv, तो इसका मतलब यहां से charge flow होके गया है, वो just c by 2 है, पहले से c by 2 था, और extra कितना flow कराना पड़ेगा, बैटरी के थू, c by 2 के बराबर, तो इस case में जो work done by battery होगा, that will be, charge c by 2 into v, cv square by 2, आप देख सकते हैं, तो effort कम है यहां पर इसमें, पिछले वाले में effort, या बैटरी का जो work done था, वो cv square था, अब के बार, बैटरी का effort, थोड़ा से reduce होगया, cv square by 2 होगया, depending upon कि इसके पास, कि इसके पास तो पहले से इतना charge है, यहां पर जितना चाहिए, तो potential difference v के बराबर, फिर यहां है potential difference v के बराबर, there will be no charge flow, in that case, बैटरी कुछ भी नहीं करना पड़ेगा, अगर पहले से plus e minus e v charge है, तो next example ले रहे हैंगे, तो थोड़ा से again, मैंने situation को change कि, अब के बार यहां पर minus e plus e v charge है, और बैटरी से connect करने वाले switch को close करते हुए, तो work done by battery बताना है, तो पहले से charge कुछ भी हो यहां पर, ultimately, finally क्या होने वाला है, finally यही होगा, plus cv and minus cv, अब पहले से कुछ भी करके रख लो, ultimately होना तो यही है, plus cv and minus cv, और अब यहां पर battery के थूँ कितना charge flow कराना पड़ेगा, तो battery के थूँ जो charge flow कराना है, वो तो है यहां पर कि minus cv था, minus cv स्प्लेट पर था, और अब वो किस में convert हो गया है, plus cv में convert हो गया, तो इसका मतलब यहां पर यह है, कि battery से होते वे चार्ज यहां पर गया है, वो है 2 cv, ठीक है, पहले से कितना charge था, q initial, plus कितना charge flow हुआ, एक तरीके से यह हो जाएगा, q final, तो यहां से भी आप देख लो, q final minus q initial, q final is plus cv, q initial is minus cv, तो 2 cv charge flow कराने के ज़रूत है, यहां पर, work done कितना करने की ज़रूत है, तो 2 cv into v, 2 cv square, तो same final situation पे पहुचाने के लिए, जो capacitor plates से, उनको same final situation में लाने के लिए, आप देख रहों कि battery का जो work done है, वो different situation में different आ रहा है, यह बिलकुल खाली था, इसके पास कोई charge नहीं था, cv square के बराबर work आ गया है, कोई रटने की ज़रूत नहीं है, simply हम charge निकाल लेंगे, और जो भी voltage है, इसका E-MF से multiply कर देंगे, यहां पर पहले से कुछ charge था इसके पास में, थोड़ा सा effort कम लगाना पड़ा बैटरी को, लेकिन यहां तो बिल्कुली उल्टा था, negative, negative को positive में convert करना पड़ा है, इसको, तो effort और ज़्यादा बढ़ गया है, इसका, इसको आप यहां पर relate कर सकते हो, हमरे practical life में student teacher, student teacher के साथ में, यहां पर इसके analogy ली जा सकती है, जैसे, एक student है, तो कुछ भी नहीं आता है, तो ठीक है, teacher को effort लगाना पड़ेगा, work done करना पड़ेगा teacher को, there is some effort by the teacher, पहले से अगर कुछ आता है, तो definitely teacher का जो effort है, वो कम हो जाएगा यहां पर, लेकिन पहले से कुछ आता भी नहीं है, और जो आता है, वो भी उल्टा पुल्टा नेगेटिव आता है, तो उसमें तो teacher का जो effort है, वो बहुत ज़द बढ़ जाएगा यहां पर, तो कुछ वैसे यहां पर battery के साथ में हो रहा है, कि यहां तो बिल्कुल उल्टी situation है, कि negative charge है यहां पर, मैंने जस्ट यहां पर CV ले लिए, आप कुछ भी यहां पर charge ले लो, उसके accordingly आप चार्ज कितना flow होगा, वो calculate कर लो, तो जो teacher है उसको, आप battery से आपर compare कर सकते हो, teacher को finally situation तो सब कोसिस करने के final situation सबकी सेम हो, finally सबका syllabus complete हो, teacher को ultimately करना तो यह ही है, लेकिन किसी के साथ में उसको effort कुछ ऐसा लगाना पड़ेगा, किसी के साथ उसका effort कुछ ऐसा हो सकता है, और किसी के साथ उसका effort बहुत जाला बढ़ सकता है, next question ले रहे, तो suppose capacitor की यह जो दो plates हैं, इन पे already पहले से charge ता कहीं से इनको charge किया गया होगा, तो 10µ कुलम और 6µ कुलम, तो लोगे डाट हो सकता है कि इस तरह इससे charging कैसे की गई, तो इसको किसी और battery के साथ में connect कर दिया गया होगा, किसी और capacitor plates के साथ में, इसको किसी और capacitor plate के साथ में कहीं और connect कर दिया गया होगा, फिर उन plates को अलग-अलग वहां से लिया गया, separate किया गया, और फिर इन दोनों का अलग से combination बना दिया गया होगा, कुस भी करके, यहाँ पे यह charges आ गए, अब इनको पास-पास लाए गया, capacitor बना दिया गया, और उस capacitor को बैटर से connect कर दिया गया, यहाँ पर इसमें, और कैसे connect किया गया, उसके लिए मैंने यहाँ पर mark कर रखा है, कि इस plate को A से represent किया, इस plate को B से, तो जो A वाली plate है, उसको positive terminal से, और जो B वाली plate है, उसको negative terminal से हमने connect कर दिया, connect करने के बाद पूछा जा रहा है, कि finally charges क्या क्या कैसे कैसे आ जाएंगे, और क्या battery को work done करना पड़ेगा, उन सब बातों के बारे में पूछा जा रहा है, तो आप चाहो तो initial distribution यहाँ पर कर सकते, तो initial distribution के लिए हमें क्या करना होगा, जब इसको बैटरी से connect नहीं किया गया, तब की बात बता रहा हूँ में यहाँ पर, तो total charge देख लो 10 और 6, 16, 16 का half कर लो, तो 16 का half करेंगे, तो it will be 16 by 2, यह हो जाएगा 8 microcolum, और फिर यहाँ पर भी 8 microcolum होना चाहिए, फिर आप charge conserve कर लो, यहाँ पर 2 microcolum, और फिर यहाँ पर minus 2 microcolum, तो हर जगा आप देख सेकते हो, तो सही तरह के हमने charge को distribute कर दिया है, 8 plus 2, 10 हो जाएगा, minus 2 plus 8, 6 हो जाएगा यहाँ पर इसमें, अब इसे हमने यहाँ पर इसमें connect किया, जब आपने इसको यहाँ पर connect किया, तो ultimately क्या होना चाहिए, कि दो capacitor के जो plates हैं, इन दोना plates के बीच में जो potential difference है, potential difference 10 volt के बराबर हो जाना चाहिए, पहले से क्या था, तो पहले से 0 तो नहीं था, पहले से भी कुछ था यहाँ पर अगर आप Q by C करो, तो Q by C करके देखोगे कि 1 volt का potential difference है पहले से, ठीक है पहले से क्या है, वो final situation को decide नहीं करता है, finally तो आपको यह पता है कि हाँ, अगर यह battery है और capacitance अगर 2 है, तो 10 और 2, यह multiply हो जाएंगे, 20 होता है multiply करके, तो और control कौन करता है, बीच में जो electric field होता है, उसो control यही charges करते हैं, जो potential difference होता है, उसो control यही charges करते हैं, उसके साथ साथ एक important बात यहाँ पर यह है, कि ultimately क्या होता है, कि एक plate से निकल करके, चार दूसे plate तक कौनसता है, तो net charge में कोई change आने वाला नहीं, net charge कितना है system के पास में, 10 प्लस 6, 16, तो जो net charge है, वो net charge अभी भी constant ही रहेगा, यहाँ पर, 16 के बराबरी रहेगा, ऐसा नहीं हो सकता है, कि battery के पास में कोई storage पड़ा हुआ है, और उसने दान कर दिये कुछ charges इन दोनों को, कि कुछ charges दोनों को दे दिये जाएं, ऐसा नहीं है, तो कोई यहाँ पर दानी नहीं है, जो इनको charge यहाँ पर देगा इन plates को, यह plates खुदी यहाँ पर सब कुछ करेंगे आपस में, एक plate का चार्थ, उसे plate पर जाकर transfer होगा, बस यह होगा, तो दोनों plates का जो combined, total मिलाके जो net charge है, वो अभी भी 16 है, अगर वो अभी भी 16 है, तो जो outer plates हैं, उन पर 16 by 2 ही रहेगा, तो जो outer plates हैं, उनको मैं तोड़ अलग से दिखा देता हूँ, टाइग्राम की clarity के लिए, यहाँ पर अभी भी 8 रहेगा, और यहाँ पर अभी भी 8 रहेगा, क्योंकि net charge अभी भी 16 रहेगा, लेकिन हम चाहते हैं कि अब यह potential difference जो है, वो 10 volt के बराबर हो जाए, तो उसके जो responsibility है, वो inner facing charges की है, और वो change हो रहे यहाँ पर, और they are changing in such a way, that potential difference is 10, और उसके लिए inner facing surface पर charge चाहिए कितना, इतना चाहिए 10 into 2, 20, we need 20 microcoulomb, तो 20 microcoulomb अगर मुझे यहाँ पर चाहिए, तो यहाँ पर plus 20 चाहिए होगा, क्योंकि positive is connected हो, और यहाँ पर मुझे चाहिए होगा minus 20, तो inner facing surfaces पर चार्ज होगा, plus 20 and minus 20 यहाँ पर हो जाएगा, उसके लिए कितने charges के flow की, जो पढ़ेगे यहाँ पर, तो अल्रेड़ी 2 था यहाँ पर, तो इसका उतलब 18, 18 flow कराना पड़ेगा यहाँ पर, तो 18 flow होने में, वाक्डन बैटरी का कितना हो जाएगा यहाँ पर, तो 18 into 10, अब ध्यान रखो थोड़ा कि माइक्रो में है, यहाँ पर चार्ज, तो जो वाक्डन कांसर आएगा, माइक्रो जूल में आएगा, तो 180 माइक्रो जूल, So, this much is the work done, और जो final distribution उसको मैं बड़ अलग से यहाँ बना देता हूँ, तो final distribution में, यहाँ और यहाँ undistrupt हैं, इन पर कोई effect नहीं है, इसे लिए आप इसको passive, static, कुसी भी बोल सकते हो, यहां पर not participating, कोई participation का नहीं रहेगा यहां पर इसमें, जो participation है, वो अंदर वाले charges का ही है, यहां पर वो ही change होंगे, यहां पर, जब भी आप equation use करते हो, Q is equal to CV, तो जैसे हमने पहले भी देखा, यह जो Q होता है, यहां पर, वो हमेशा inner facing surface का ही charge होता है, now these charges are plus 20 and minus 20, so this is the final charge distribution and this is the work done by the battery.